हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे यूट्यूब चानल ट्रावलर बजमी स्वागत है, इस वीडियो में हम आपकी मेहनत बचाने के लिए एकसेल अकाउंटिंग सॉफ्टवर लाए है जो लाइफ टाइम के लिए फ्री है, अब आपको हजारो रूपे किसी बिलिंग सॉफ्टव करना न भूले किये, ये फॉर्माट है, इन्वोइस का आपसाइट कंपनी का नेम और लोगो लिखना होता है, उसकी नीचे फुल अड्रेस लिखना होता है, उसकी नीचे ऑप्शन बिल्टु पार्टी आठा है, जिसमें मैंने क्लाइंट कोड दिये है, ये आप अपनी कन् के हिसाब से लिख सकते हैं, ड्रॉप डाउन मेन्यू में आप कोड सलेक्ट कर सकते हैं, मैंने पी शुन्य शुन्य एक एम शुन्य शुन्य एक इत्यादी कोड दिये है, आए दिखाती हुए कैसे काम करता है, ड्रॉप डाउन लिस्ट में एक कोड सलेक्ट करती हूँ जैसे में P001 select करती हूँ और इसमें GST number, business name, address और state automatic भर जाएगा, right hand side invoice date और invoice number आपको manual भरना पड़ता है, नीचे passenger नाम भी आपको manual भरना होता है क्योंकि ये change होते रहते हैं, और नीचे product description में PNR, sector date of travel and flight number manual select करना है, उसके बाद amount service charge भरना होगा और ये आपका invoice complete, addition अपने आप हो जाएगा और GST state के हिसाब से अपने आप calculate हो जाएगा, यदि उत्तर प्रदेश का है तो CGST, SGST और अपके बहार है to IGST भर जाएगा, और amount in words में अपने आप bill का total amount English words में भर जाएगा, ये complete हो गया आपका invoice, अब आपको rate button save and print option में click करना है, इसमें आपको इतना करना है कि आप पहले बार आपको bills का folder बना कर एक bill को bill number one के नाम से save करना है, दुबारा वो अपने आप location में ले जाएगा, बस bill number आपको save as में डालना है, आए मैं दिखाती हूँ, ये तैयार हो गया bill, आशा करती हूँ कि आपको इस bill का format पसंद आया होगा, क्रिपया comment में जरूर लिखे, आप customer details option में आटे है, customer details में आपको अपने customer की details डालनी होती है, जैसे मैंने client code name, business name, address, state और GST number लिए है, आप अपने client का डाल सकते हैं, इस में आप 100 customer की details भर सकते हैं और जादा चाहते हैं, तो मुझे mail करें, मैं भेज दूगी, आप sales report पर आते हैं, invoice में जो भी आप फ़रेगे और save to sales report blue button में click करेंगे, तो सारा data आपका sales report में save हो जाएगा, मैं करके दिखाती हूँ, इस में benefit ये होगा कि हर मन्त जो आपको GST के लिए अलग से Excel बनाना पड़ता था वो नहीं बनाना पड़ेगा, आपके invoice के साथ आपका sales report generate हो जाएगा, इसको download करने के लिए मैंने description में google drive का link दिये हैं, आप request send करिये में अपनी mail से approve करके send कर दूगी, अगर आपको invoice and sales report generator पसंद आया है, तो आप comment section में इसको लिखे और next video में इसी software में client ledger और cash and bank ledger का भी option दूगी, जिससे आप client outstanding details निकाल सकते हैं, thanks for watching this video.